श्लोक एक से चार। इब्राहिम ने अपने सबसे पुराने और सबसे वफादार नौकर को शपथ के तहत भेजा कि वह जाकर अपने बेटे इसहाक को पत्नी के रूप में तैयार करे। इसी तरह यीशु मसीह, परमेश्वर का पुत्र पिता से अपनी दुल्हन कलीसिया को तैयार करने और ले जाने के लिए अपनी आत्मा भेजने के लिए कहता है। पिता उसे तुरंत उत्तर देते हैं, परंतु जब वह सहायक आएगा, जिसे मैं तुम्हें पिता की ओर से भेजूंगा, अर्थात सत्य का आत्मा जो उससे निकलता है, तो वह मेरी गवाही देगा। जॉन पंद्रह दशमलव दो छह। श्लोक पाँच से नौ। नौकर दुल्हन के साथ न जाने से डरता है और पिता के उद्देश्य के विपरीत सुझाव देता है, जो कि दुल्हन को अपने शहर को छोड़कर दूल्हे से मिलने जाना है और दोनों उसके घर में रहते हैं। पिता अब्राहम का घर। इब्राहिम ने उसे शपथ दिलाई कि वह किसी भी परिस्थिति में अपने पुत्र को दुल्हन के देश में नहीं ले जाएगा। यदि दुल्हन ने उसके प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया, तो वो किसी भी जिम्मेदारी से मुक्त होगी। श्लोक पाँच से नौ। उसी तरह परमेश्वर की आत्मा यहाँ हमारे देश में है जो हमें दूल्हे यीशु मसीह से मिलने के लिए विवश कर रही है। ध्यान दें कि दुल्हन चर्च वो है जिसे दूल्हे से मिलने जाना चाहिए और इसके विपरीत कभी नहीं जाना चाहिए। स्वीकार करने से कलीसिया को स्वर्गारोहित किया जाएगा और अपने दुल्हे से मिलने के लिए बादलों पर ले जाया जाएगा और फिर वह हमें पिता के घर में ले जाएगा ताकि हम हमेशा प्रेम में एक साथ रह सकें। वन थिस्सलुनीकियों चार में सत्य प्रकट हुआ। पंद्रह से अठारह, एक छह डॉट एक डॉट एक डॉट एक, एक डॉट एक डॉट एक डॉट एक। श्लोक पाँच से नौ। अब हम यहोवा के वचन के द्वारा तुमसे ये कहते हैं कि हम जो जीवित हैं और प्रभु के आने तक बचे रहेंगे, सोए हुओं से कभी आगे न बढ़ेंगे, क्योंकि प्रभु स्वयं प्रधान दूत के शब्द के साथ और परमेश्वर की तुरही और प्रधान दूत के शब्द के साथ स्वर्ग से उतरेगा, और जो मसीह में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे, तब हम जो जीवित हैं, जो बचे रहेंगे, उनके साथ बादलों में स्वर्गारोहित किए जाएंगे कि हवा में प्रभु से मिलें, और इस रीति से हम सदा प्रभु के साथ रहेंगे। सो इन वचनों से एक दूसरे को शांति दो। श्लोक दस और तिरपन। इब्राहिम के घर में जो कुछ कीमती और कीमती सामान, सोना, चांदी, कपड़े और कई उपहार थे, उनमें से नौकर अपने साथ ले गया और जैसे ही दुल्हन ने इस उद्देश्य को स्वीकार किया, उसने उसे इन सामानों से ढक दिया। दिलचस्प बात यह है कि न केवल दुल्हन को बल्कि घर में सभी को उपहार दिया गया था। इसी तरह प्रभु की आत्मा जब वो अपनी कलीसिया में आई, मेमने की दुल्हन हर उस चीज के नमूने लेकर आई जो पिता के घर में बहुतायत में है, आत्मा का फल और आत्मा के उपहार, जैसे प्रेम, आनंद, शांति, संतुष्टि, क्षमा, साम्य। जब कोई सेवक पवित्र आत्मा के उद्देश्य को स्वीकार करता है, तो वो तुरंत उस सबसे आच्छादित हो जाता है जो पिता, सर्वोच्च परमेश्वर के पास बहुतायत में है। मजे की बात यह है कि उसके आसपास के सभी लोग लाभान्वित होते हैं, क्योंकि जो उसने चुराया वो अब चोरी नहीं करता, जो हिंसक था वो अब नहीं है, जो नशा करता था वो अब नशा नहीं करता, जो पिता प्यार नहीं करता था वो अब प्यार करता है, जो पति हिंसक था वो अब है प्यार करने वाला। कोष्टक डॉट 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 कोष्टक। श्लोक सोलह। इस श्लोक में हमारे पास दुल्हन की कुछ विशेषताएं हैं। दिखने में बहुत सुंदर, यानी सुंदर, वजन जिस पर किसी पुरुष का कब्जा नहीं था, जो उसकी पवित्रता का भी संकेत देता है। यह विवरण हमारे चर्च और यीशु मसीह की दुल्हन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हमें इन विशेषताओं को आध्यात्मिक रूप से प्रस्तुत करने की आवश्यकता है यदि हमें कभी दूल्हे द्वारा स्वीकार किया जाना है। हमें परमेश्वर की दृष्टि में सुंदर होने की आवश्यकता है, जो हमें देखते हुए, अर्थात हमारे कार्यों, व्यवहारों और शब्दों को देखते समय उनकी आंखों में खुशी का संकेत देता है। आध्यात्मिक व्यभिचार, मूर्ति पूजा से कभी दूषित न हो। हमें अपने प्रिय के लिए अनन्य होना चाहिए क्योंकि वो हमारे लिए अनन्य है। ध्यान दें कि इस विवरण से हम समझते हैं कि इस युवती ने पहले ही कई विवाह प्रस्तावों को अस्वीकार कर दिया होगा। पिता द्वारा उसके लिए तैयार किए गए अपने प्रियजन होने के लिए सही समय की प्रतीक्षा कर रही थी। उसी तरह हम, मेमने की दुल्हन, भले ही हमें बहुत से प्रस्ताव मिलते हैं जो स्पष्ट रूप से महान हैं, उन सभी को अस्वीकार करते हैं और अपने आप को यीशु मसीह के लिए शुद्ध रखते हैं। पिछले दशक के अंत में और इस एक 2020 की शुरुआत में ब्राजील में दिखाई देने वाली संस्थागत चर्च ने खुद को झूठे धार्मिक राजनीतिक मसीहा के साथ पेश किया। दुर्भाग्य से वो यह नहीं समझ पाए कि यीशु मसीह से मंगनी करना क्या है, क्योंकि मुझे तुम्हारे लिए जलन से परमेश्वर के लिए जलन हुई है, क्योंकि मैंने तुम्हें तैयार किया है कि तुम पवित्र कुंवारी होकर एक ही पति अर्थात मसीह के पास उपस्थित रहो। दो कुरिन्थियों ग्यारह दशमलव दो। हमारे महान परमेश्वर और उद्धारकर्ता यीशु मसीह की धन्य आशा और महिमामयी प्रकट होने की बाट जोहते रहते हैं, जिसने हमें सब अधर्म से छुड़ाने और अपने लिए शुद्ध करके एक ऐसी प्रजा को दे दिया जो भले कामों में सरगर्म हो। टाइटस दो तेरह चौदह पद सत्रह से इक्कीस। यहाँ हम युवा महिला की लगन और बिना किसी रुचि के सेवा करने की इच्छा देखते हैं, सिर्फ इसलिए कि यह उसके सार का हिस्सा है। नौकर एलिएजर को पानी देने के अलावा उसने अपने सभी ऊँटों को भी दिया, कुल मिलाकर दस। सभी प्यासे थे जब उन्होंने लगभग 600 किलोमीटर की यात्रा की। यह इंगित करता है कि उसने गर्त में लगभग 1000 लीटर पानी लिया और जमा किया। ध्यान दें कि सब कुछ उस उद्देश्य के अनुसार था जिसे दास ने अपने स्वामी के परमेश्वर के साथ बनाया था। जैसा कि मैंने पहले कहा था, युवती ने जो कुछ भी किया वो बिना किसी दिलचस्पी के था। ये देखते हुए कि उसके सामने जो पुरुष थे वे नौकर माने जाते थे, न कि बड़ी संपत्ति के स्वामी जो उन्हें पुरस्कृत कर सकते थे। अगर आज नौकरों और अमीरों के पहनावे और पहनावे को अच्छी तरह से परिभाषित किया गया है, तो उस समय की कल्पना करें। पद सत्रह से इक्कीस। यीशु मसीह की दुल्हन के रूप में कलीसिया पर इन शब्दों को लागू करते हुए हमें मेहनती सेवक और हमेशा दूसरों की सेवा करने के लिए तैयार रहने के लिए दृढ़ता से प्रोत्साहित किया जाता है। पवित्र शास्त्र हमें बताता है कि कर्म बिना विश्वास मनुष्यों के सामने मरा हुआ है। यह नहीं कि वे हमें बचाएंगे, परंतु गवाही देते हैं कि हम उसके विशेष लोग, जोशीले और भले काम हैं। पुरुषों को हम में ईश्वर के प्रेम, ईश्वर की देखभाल, ईश्वर की दया को देखने की आवश्यकता है। बहुत से लोग शास्त्रों को पढ़ेंगे और केवल अपने जीवन के माध्यम से परमेश्वर को जानेंगे।